नमस्कार, मेरा नाम है अमित और Gadgets For You के एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं review Samsung के एक लेटेस्ट फ़ोन का, जो कि है Samsung की तरफ से आने वाला Samsung Galaxy A31। अब इस डिवाइस को Samsung ने रिसेंटली इंडिया में लॉन्च किया है, जिसका प्राइस रखा गया है इक्कीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, जहां पर आपको मिलता है छः जी बी रैम और एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज। अब दोस्तों यहाँ पर आपके काफ़ी सारे सवाल हमारे पास आए कि क्या आपको इस फ़ोन को ख़रीदना चाहिए या फिर नहीं, या फिर यह फ़ोन किन लोगों के लिए बना है। तो आज के इस वीडियो में हम डिटेल में बात करने वाले हैं इस फ़ोन के बारे में, और साथ ही कुछ ऐसे फीचर्स भी आपको बताने वाले हैं जो कि आपको सिर्फ Samsung Galaxy A31 में देखने को मिलते हैं, ना कि किसी और डिवाइस में। तो उस सारी चीज़ों को आप डिटेल में जानिए और उसके बाद डिसाइड कीजिएगा कि क्या आपको Samsung Galaxy A31 लेना चाहिए या फिर नहीं। तो चलिए, अगर आप भी जानना चाहते हैं तो बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में। अब दोस्तों इस डिवाइस की बात हम और ज़्यादा करें, लेकिन उससे पहले आपके लिए एक छोटा सा सवाल कि आपके लिए आपके फ़ोन में डिस्प्ले, बैटरी ये ज़्यादा मैटर करती हैं या फिर फ़ोन की परफॉर्मेंस। नीचे कमेंट सेक्शन में आप हमें बता सकते हैं कि आपके लिए ज़्यादा मैटर क्या करता है। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं दोस्तों इस फ़ोन के review को लेकर। अब डिज़ाइन के बाद हम बहुत ज़्यादा नहीं करेंगे इस फ़ोन की, क्योंकि हम ऑलरेडी आपको बता चुके हैं अपने unboxing वीडियो में कि इस फ़ोन का जो डिज़ाइन है ये थोड़ा सा यूनिक किस्म का है और ये काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम और फ्लैशी हमको देखने को मिल रहा है। लेकिन दोस्तों इस फ़ोन के डिज़ाइन के बारे में एक चीज़ आपको ज़रूर बताना चाहूँगा कि इस फ़ोन का जो वेट डिस्ट्रीब्यूशन है वो बहुत अच्छा है। जी हाँ, 185 ग्राम का वेट के साथ में आपको ये देखने को मिलता है। लेकिन इस फ़ोन में आपको मिलता है पाँच हज़ार एम एच का बैटरी, जो कि इस फ़ोन का की हाईलाइट फीचर भी है। लेकिन दोस्तों इतने बड़े बैटरी के बाद भी इस फ़ोन का जो वेट है वो बहुत ज़्यादा नहीं है। इनफैक्ट इस फ़ोन का जो ग्रिप है ये भी आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। तो डिज़ाइन के मामले में, वेट डिस्ट्रीब्यूशन के मामले में ये फ़ोन आपको काफ़ी अच्छा मिलने वाला है। साथ ही दोस्तों डिज़ाइन में और कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया गया है, जैसे कि यहाँ पे आपको दो सिम कार्ड के साथ मेमोरी कार्ड का स्लॉट देखने को मिल जाता है, थ्री पॉइंट फाइव जैक भी दिया गया है और जो चार्जिंग पोर्ट है वो भी आपको टाइप सी देखने को मिलता है। तो डिज़ाइन में कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, इनफैक्ट काफ़ी अच्छा डिज़ाइन आपको ये देखने को मिल रहा है। अब अगर हम बात करते हैं दोस्तों डिस्प्ले की, जो कि दोस्तों मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा मैटर करती है किसी भी स्मार्टफोन के लिए, तो इस फ़ोन का जो डिस्प्ले है वो आपको बहुत ही अच्छा लगने वाला है, क्योंकि यहाँ पर आपको मिलेगा 6.4 इंचेस का एक इन्फिनिटी you display, मतलब एक वाटर ड्रॉप नॉच डिस्प्ले आपको देखने को मिलता है इस फ़ोन में। लेकिन खास बात यह है कि ये आपको मिलता है एक सुपर एमोलेड पैनल के साथ में, जो कि मैं कहूँगा कि सबसे अच्छा डिस्प्ले होता है स्मार्टफोन्स के लिए, और कुछ ऐसा डिस्प्ले आपको यहाँ पे देखने को मिलने वाला है। तो डिस्प्ले से आप कहीं पे भी निराश नहीं होंगे, बल्कि इस प्राइस में आने वाले काफ़ी सारे फ़ोन को ये अच्छी टक्कर देता है डिस्प्ले के मामले में, क्योंकि यहाँ पे जो डिस्प्ले है मैं कहूँगा कि इस फ़ोन का सबसे अच्छा फीचर आपको देखने को मिल जाता है। तो अगर आप मीडिया कंज्यूम करते हैं, सबसे ज़्यादा अपने फ़ोन्स पे वीडियोज़ देखते हैं, मूवीज़ देखते हैं, तो यह फ़ोन आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है।
इसके अलावा आपको बता दूं कि इस फ़ोन में आपको वाइड वन एल वन का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है, तो आप H D full H D content को स्ट्रीम कर पाएंगे, जो ऑनलाइन कंटेंट है उनको स्ट्रीम कर पाएंगे इजीली, यहाँ पर कोई भी इशूज़ नहीं है। तो ये सारी चीज़ें मुझे लगता है कि काफ़ी अच्छी हैं इस डिवाइस के साथ में। अब अगर हम बात करते हैं साउंड क्वालिटी की, तो जो एक्सटर्नल स्पीकर आपको देखने को मिलता है बॉटम साइड में, हालांकि ये बहुत ज़्यादा लाउड नहीं था, आप एवरेज इसको कह सकते हैं। लेकिन अगर मैं बात करता हूँ इन ये ईयरफोन्स की, तो यहाँ पर मुझे काफ़ी अच्छा साउंड सुनने को मिला, क्योंकि ये सपोर्ट करता है डॉल्बी एटमॉस सराउंड साउंड को, जहाँ पे दोस्तों साउंड क्वालिटी अमेजिंग थी। तो दोस्तों ये जो एंटरटेनमेंट वाला पार्ट है इस डिवाइस का, वो आपको बहुत ही अच्छा देखने को मिलने वाला है। अगर हम बात करते हैं इस फ़ोन के कैमरा की, तो यहाँ पर आपको क्वाड कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर दिया गया है। और वैसे तो दोस्तों आप जानते ही होंगे, अगर आपने Samsung का कोई भी पहले डिवाइस यूज़ किया होगा तो वहाँ पर आपने हमेशा नोटिस किया होगा कि जो इमेज प्रोसेसिंग आपको देखने को मिलता है Samsung के डिवाइसेस का, ये काफ़ी अच्छा होता है। और दोस्तों इसीलिए हमें यहाँ पर काफ़ी अमेजिंग पिक्चर्स देखने को मिलने वाले हैं। जी हाँ, ये जो आप पिक्चर्स देख रहे हैं ये ऑटो मोड में लिए गए हैं और ये कुछ इमेजेस आप देख सकते हैं जो कि पोर्ट्रेट मोड में लिए गए हैं। और यहाँ पर भी मैं कहूँगा कि काफ़ी इंप्रेसिव इमेजेस थी। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ मैक्रो शॉट्स की, तो वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। और अगर हम बात करते हैं अल्ट्रा वाइड सेंसर की, तो कुछ इमेजेस आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो जो इमेजेस थी नो डाउट आपको बहुत ही अच्छी देखने को मिलेंगी। और इस फ़ोन का जो कैमरा है ये भी मैं कहूँगा कि इस फ़ोन का की हाईलाइट फीचर है। और हाँ दोस्तों, यहाँ पर हमें 20 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा भी देखने को मिल जाता है और कुछ सेल्फी इमेजेस यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब दोस्तों बात की जाए फ़ोन की परफॉर्मेंस की, तो यह फ़ोन हमें देखने को मिलता है मीडियाटेक के Helio P sixty five chipset के साथ में, जहाँ पर हमें अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिल जाता है। लेकिन मैं ये नहीं कहूँगा कि इस प्राइस में आपको टॉप लेवल का परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा, जी नहीं, ऐसा नहीं है। लेकिन हाँ, अच्छा खासा परफॉर्मेंस हमको देखने को मिला। अगर आप गेमिंग करना चाहते हैं मीडियम ग्राफिक सेटिंग के साथ में तो आप कर सकते हैं, अच्छी गेमिंग आपको देखने को मिलेगी। तो फ़ोन का परफॉर्मेंस अच्छा है। लेकिन हाँ दोस्तों, जो Samsung का वन you आई 2.1 आपको यहाँ पर देखने को मिलता है वो काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइज है और यहाँ पर हमें काफ़ी अच्छा और लैग फ्री एक्सपीरियंस देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों इस फ़ोन में इसके अलावा भी कई सारे ऐसे एडवांस फीचर देखने को मिल जाते हैं जो कि किसी और फ़ोन में आपको देखने को नहीं मिलते हैं। और जिसमें सबसे पहले मैं बात करना चाहूँगा नॉक सिक्योरिटी के बारे में। अब दोस्तों जैसा कि आप जानते ही हैं कि ड्यूरिंग लॉकडाउन या फिर जो ये पेंडेमिक सिचुएशन चल रही है, यहाँ पर साइबर क्राइम कितना ज़्यादा बढ़ चुका है, कितने सारे फ्रॉड हमको देखने को मिल रहे हैं। अब दोस्तों इससे बचने के लिए हमें बहुत ही अच्छे लेवल की सिक्योरिटी चाहिए होती है, जो कि आपको Samsung के ए सीरीज़ और एस सीरीज़ के फ़ोन्स में देखने को मिल जाती हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ नॉक सिक्योरिटी की, जो कि एक डिफेंस ग्रेड की सिक्योरिटी है। जी हाँ, ये जो सिक्योरिटी है हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों में इंटीग्रेट की जाती है। और दोस्तों ये सिक्योरिटी काम करती है 128 बिट इंक्रिप्शन के साथ में, तो आपका जो फ़ोन है पूरी तरह से सिक्योर हो जाता है। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि हार्डवेयर के साथ में सॉफ्टवेयर में भी इंटीग्रेट की जाती है, तो जो भी हमें ओएस में ब्रीच देखने को मिलते हैं सिक्योरिटी को लेकर, ये हमेशा चेक करता रहता है और अगर ऐसी कोई इश्यूज होती हैं तो इन्हें सिक्योर करता है। अब दोस्तों हम अपने फ़ोन में अपने डेली यूजेस या फिर मल्टीमीडिया के अलावा काफ़ी सारे बैंकिंग के काम करते हैं या फिर आप पेमेंट के काम करते हैं, तो सिक्योरिटी तो नो डाउट आपको चाहिए होती है और ये हमें देखने को मिलती है Samsung के ए सीरीज़ के फ़ोन में।
और अगर मैं बात कर रहा हूँ a31 की, तो ये सिक्योरिटी आपको Samsung के a31 में भी देखने को मिल जाती है। तो आपका फ़ोन पूरी तरह से सिक्योर हो जाता है। इसके अलावा ये जो सिक्योरिटी है, जो Samsung के दूसरे फीचर हैं जैसे कि Samsung पे, जहाँ पे अपने card, debit card, credit card को स्टोर करके पेमेंट करते हैं, वो सिक्योरिटी वहाँ पे भी आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा अगर मैं बात करता हूँ सिक्योर फोल्डर की, जहाँ पे आप अपना एक सिक्योर फोल्डर बना सकते हैं, जो फाइल्स होती हैं आपकी उनको ट्रांसफ़र कर सकते हैं सिक्योर फोल्डर में, और वहाँ पे भी हमें नॉक सिक्योरिटी देखने को मिल जाती है। या फिर फ़ोन की किसी भी सिक्योरिटी के लिए, चाहे फिर फिंगरप्रिंट सेंसर हो या फिर पैटर्न लॉक हो, ये सभी काम करती है Samsung की नॉक सिक्योरिटी के साथ में। तो मुझे लगता है कि इस प्राइस में इससे अच्छी सिक्योरिटी वाला फ़ोन कोई भी नहीं हो सकता है। अगर मैं बात करता हूं दोस्तों कुछ और फीचर्स की, जैसे कि मैंने आपको Samsung पे के बारे में बताया, तो ये बहुत ही अच्छा फीचर है, इसे आप अच्छे से यूज़ कर पाएंगे। इसके अलावा आपको Samsung हेल्थ का फीचर देखने को मिल जाता है, जहां से आप अपनी डेली की एक्टिविटी ट्रैक कर सकते हैं, और भी कई सारे ऐसे फीचर आपको Samsung के इस फ़ोन में देखने को मिल जाते हैं। और दोस्तों बात की जाए इस फ़ोन की बैटरी की, तो ये हम आपको ऑलरेडी बता चुके हैं कि यहाँ पर आपको पाँच हज़ार एम एच का बैटरी देखने को मिलता है, तो नो डाउट बहुत ही अच्छा बैटरी बैकअप आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। बात करते हैं चार्जिंग स्पीड की, तो 15 वॉट की फास्ट चार्जिंग हमको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। हालांकि मैं Samsung को फीडबैक ये जरूर देना चाहूँगा कि अब थोड़ी सी चार्जिंग स्पीड को और इम्प्रूव किया जाए, क्योंकि इसी प्राइस में दूसरे ब्रांड हमें इससे बेटर चार्जिंग स्पीड या फिर चार्जिंग टेक्नोलॉजी प्रोवाइड कर रहे हैं, तो इसे इम्प्रूव करना चाहिए Samsung को। तो कुल मिलाकर दोस्तों ये था Samsung galaxy a31 के बारे में। अब इस फ़ोन के बारे में जो मेरे फाइनल वर्डिक्ट हैं वो यही हैं कि अगर आप चाहते हैं दोस्तों एक अच्छे डिज़ाइन वाला फ़ोन, अगर आप चाहते हैं एक अच्छी बैटरी वाला फ़ोन, अगर आप चाहते हैं एक अच्छे कैमरे वाला फ़ोन या फिर बहुत ही अच्छे डिस्प्ले वाला फ़ोन, तो डेफिनेटली यह फ़ोन आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। परफॉर्मेंस की जहाँ पर बात आएगी, मैं वहाँ पे कहूँगा कि नो डाउट अच्छा परफॉर्म करता है, लेकिन बहुत अच्छा या फिर टॉप लेवल की परफॉर्मेंस आपको इस फ़ोन में देखने को नहीं मिलेगी। तो यही थे final verdict Samsung Galaxy A31 के बारे में। बाकी दोस्तों आप बताइएगा कि आपको ये फ़ोन कैसा लगा, आप नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। चलिए दोस्तों यही था आज के इस वीडियो में। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आप चाहते हैं ऐसे ही और वीडियो देखना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए हम आपसे मिलते हैं अगले ऐसे ही किसी वीडियो में, तब तक के लिए आपके दिन शुभ रहें और आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।